पेशे से एंडोक्राइन सर्जन doctor Sangeeta Jha ji, जो कि एक चर्चित हिंदी लेखिका हैं, उनकी लिखी कहानी Aaj Suniye, एक थी कमला। तो शुरू करते हैं कहानी, एक थी कमला। जब पूरे विश्व में कोरोना फैला हुआ था, तब भी कमला ने घुटने नहीं टेके और ज़िंदगी की दौड़ अपनी तरह से जीत ही ली। बच्चों का भविष्य बनाने के लिए मुंह में डबल मास्क लगाए वो एक प्राइवेट अस्पताल में आया बनी कोरोना मरीजों की तीमारदारी करती थी, जो काम कोई भी नहीं करना चाहता था। खुद को सबसे दूर रख घर के बरामदे में सोती थी ताकि उससे बीमारी किसी को ना फैले। कमला भी कमाल की महिला है, कभी किसी परेशानी के आगे घुटने नहीं टेके। पिता की लाडली, माँ की दुलारी और भाइयों के आँख का बाल थी वो। बचपन तक तो सब अच्छा चल रहा था, पढ़ाई भी ठीक ठाक थी। पिता बिजली विभाग में क्लर्क थे और सपने भी बिटिया को एक सरकारी कर्मचारी से ब्याहने के थे। माँ भी यही चाहती थी कि किसी तरह मैट्रिक पास कर ले, रामायण गीता पाठ कर ले, ठीक उन्हीं की तरह पति और बच्चों को दो रोटी बना कर दे दे, बस। कमला पढ़ने में थोड़ी कमज़ोर ज़रूर थी, लेकिन सपने बड़े बड़े ही देखती थी। उसकी छोटे छोटे घरों वाली बिजली विभाग की कॉलोनी के सामने एक बड़ी आलीशान कोठी थी। उसके सामने अंग्रेजी में लिखा हुआ था मिर्जाज। जब बहुत छोटी थी तब से ही उस कोठी के बाहर खड़ी हो अंदर जाने के सपने देखती थी। कमला की अम्मा बड़ी सुघड़ थी, इससे कमला की फ्रॉक स्वेटर सब अम्मा के ही बनाए हुए होते थे। नाक नक्श भी तराशे हुए थे, इससे लगता था मानो कमला किसी बड़े आदमी की बेटी है। एक दिन उसी कोठी के सामने खड़ी निहार रही थी कि एक बड़ी प्यारी सी, बिल्कुल परी की तरह उसी की उम्र की लड़की बाहर आई और कमला को देखकर उसकी आंखें सौ वाट के बल्ब की तरह चमकने लगीं। वो दौड़कर कमला के पास आई और पूछा, मुझसे दोस्ती करोगी? अंधा क्या चाहे। कमला ने तुरंत गर्दन हिलाकर हामी भर दी। कमला को कोठी के अंदर सम्मान के साथ प्रवेश मिल गया। अंदर तो एलिस इन वंडरलैंड से भी ज़्यादा खूबसूरत नज़ारा था। कोठी के दरवाजे से अंदर घुसते ही बड़ा सा बगीचा, बगीचे में झूले, सी सौ फव्वारे और अनगिनत रंग बिरंगे फूल। सारा कुछ कमला के सपनों से कहीं ज़्यादा। उस पर गुलाबी परी सी दोस्त। उस परी ने अपना नाम बताया अर्शी, जो तो आज तक कमला ने सुना ही ना था। सोचा शायद परियों के नाम ऐसे ही होते हैं। नई दोस्त ने कमला से जब उसका नाम पूछा तो झट कल्पनाओं की उड़ान उड़ा, अपने नाम के बीच से म हटा और आखिरी अक्षर को ला से ली कर उसने खुद का नामकरण किया कली।
उसके बाद तो रोज़ कमला स्कूल से आने के बाद अपनी अर्शी के पास आती और दोनों बहुत सारी बातें करते, बगीचे में खेलते, तितलियों और भौरों के पीछे दौड़ते। अर्शी और कली फूलों को तोड़ पानी में पीसकर मिलाकर अपनी नज़र में इत्र बनाते। कमला की ज़िंदगी में मानो बाहर आ गई थी। धीरे से कमला को अर्शी के घर के अंदर भी प्रवेश मिल गया। उसके बाद अर्शी और कली की एक नई कहानी शुरू हो गई। मिर्ज़ा परिवार बड़ा भला था और मुसलमानों के बीच काफ़ी साख थी। यही नहीं, मोहल्ले के हिंदुओं के भी वो रहनुमा थे। इससे कमला के घर से भी कोई मनाही नहीं थी। कमला को मिर्ज़ा परिवार में न केवल प्यार मिल रहा था, बल्कि उसकी दूसरी ज़रूरतें भी वहाँ पूरी हो जाती। कमला के घर वाले भी बड़े निश्चिंत थे कि वे बेटी मिर्ज़ा साहब क्या पल रही है। काश सारी ज़िंदगी इतनी आसान होती। कमला स्कूल से कई बार सीधे अपनी दोस्त अर्शी के यहाँ ही चली जाती। यहाँ तक कि कई बार मिर्ज़ा साहब का ड्राइवर ही कमला को स्कूल छोड़ देता। अर्शी अगर कमला से ना मिले तो पागल हो जाती। ये उन दिनों की बात है जब लोग अपने मज़हब और अपनी इबादत अपने अपने दिल और घर में रखते थे। इससे अर्शी को अरबी और उर्दू की तालीम देने वाले मौलाना के सामने बैठ कमला भी अपनी सहेली के साथ इस्लाम की तालीम लेने लगी। उन दिनों कोई भी बच्चों की बातों में उलझता नहीं था। सबकी ये सोच थी कि कोई मज़हब गलत नहीं होता। आज कमला सोचती है कि काश आज भी ऐसा ही होता। इस्लाम के पांच स्तंभों में से एक है ज़कात, ऐसा मौलवी साहब ने सिखाया था। रमज़ान के महीने में मिर्ज़ा परिवार गरीबों को दान दिया करता था। वो ये सारी बातें घर आ अपने अम्मा पापा और भाइयों को बताती तो किसी को भी ये अजीब नहीं लगता, क्योंकि घर में सब खुश होते कि कमला कुछ अच्छा ही सीख रही है। बहुत सारी गरीब औरतें बुर्का पहनकर आती थीं और मिसेज मिर्ज़ा उन्हें कपड़े पैसे दिया करती थीं। हर ईद बकरीद में कमला के भी नए कपड़े बनते थे। बचपन तो बना ही होता है सपनों के साथ जीने के लिए। पंछी और बच्चे एक से होते हैं, वहाँ ना कोई राम होता है ना रहीम। अब बल्कि हम इंसानों ने नारियल को हिंदू और खजूर को मुसलमान बना दिया है, लेकिन तब तो अर्शी अपनी कली से कभी राम अल्लाह तो कभी गणेश अल्लाह की कहानियाँ सुनती थी। कमला रोज़ ही मौलाना साहब से इस्लाम की पढ़ाई करती, घर आकर सबको समझाती कि हमें किस तरह लोगों की मदद करनी चाहिए और रोज़ अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। एक छोटी बच्ची के मुंह से ये सारी बातें बड़ों को बड़ी सुहाती थीं। कोई भी इसे सांप्रदायिकता का रंग नहीं देता था। कमला बड़ी होने लगी और मौलाना के साथ उनका बेटा कमालुद्दीन भी आने लगा। उसके आने पर मिर्ज़ा साहब ने भी कोई आपत्ति नहीं की, क्योंकि वो तो राजा थे और मौलाना मुलाजिम। कमाल अर्शी से बात करने में डरता था, पर कमला से उसकी अच्छी दोस्ती हो गई थी। कमला बड़ी होती गई और कमाल उर्फ कमालुद्दीन से उसकी नज़दीकियां बढ़ती गईं और मिर्जास के बदले वो शेख साहब यानी मौलाना के घर ज़्यादा जाने लगी और मौलाना की बेटी समीना से उसकी दोस्ती हो गई।
उसकी बचपन की परी अर्शी को दूसरे उसके ही स्तर के बड़े घर की उसी की तरह इंग्लिश में गिटपिट करने वाली सहेलियां मिल गईं। अब कमला चिड़िया नहीं थी, उसे उसके दायरे का एहसास हो गया था। उसने भी अपनी उड़ान की सीमा निर्धारित कर ली थी। अब वो मिर्जाज के बंगले को बड़े हसरत से देखती थी, जहां उसका सारा बचपन बीता था। लेकिन कमाल और कमला अब घर के बाहर भी छुप छुप कर मिलने लगे थे, जिसकी भनक किसी को भी ना थी। कमला ने पढ़ाई से ज़्यादा समय और दिमाग मौलाना से उर्दू, अरबी और इस्लाम सीखने में लगाया था, जिससे वो मौलाना साहब की चहेती भी थी। जब चाहे वो मौलाना साहब के घर चली जाती और वहाँ उसका बड़ा स्वागत भी होता था। सब कुछ बड़ा अच्छा चल रहा था, लेकिन तभी कुछ ऐसा घटा जिसने कमला की पूरी किस्मत ही पलट दी। कमला के बारहवीं के इम्तहान होने वाले थे। पढ़ाई करते करते वो बाहर की हवा खाने के बहाने बाहर निकली थी। ये उन दिनों की बात थी जब हवा ही प्यार करने वालों का पैगाम एक दूसरे तक पहुंचाती थी। कमाल भी बहुत दिनों से अपनी कमला से नहीं मिला था। वो भी अपने घर के बाहर आया तो कमला थोड़ी दूर पर खड़ी मिली। दोनों एक दूसरे को इतने दिनों बाद देखकर बरबस गले लग गए। दोनों को क्या पता था कि कमला को घर से अकेला निकलते देख उसके पिता नारायण जी भी उसके पीछे पीछे चल रहे थे। उनकी एक सख्त पुकार, कमला घर चलो, ने दोनों गले लगे प्रेमियों को हक्का बक्का कर दिया। कमला बिना कुछ कहे चुपचाप अपने पिता के साथ घर आ गई। घर पर सब अनकहा सा ही रहा। पता नहीं अम्मा और पापा के बीच क्या बात हुई। अम्मा अपनी कमला को सुबह सुबह ही अपने साथ ले कमला के मामा के यहाँ यानी अपने भाई के घर चली आई। ना माँ ने रास्ते में कुछ पूछा और ना ही कमला ने कोई शिकायत की। घर पर नारायण जी अपने बेटों के सवालों का जवाब देने के लिए तरह तरह के बहाने ढूंढते रहे कि उनकी दीदी और माँ कहाँ चले गए। उन दोनों भाई सचमुच राखी का फ़र्ज़ निभाते थे। मामा ने बहन और भांजी के असमय आने का कारण भी नहीं पूछा। सोचा ज़रूर बहन को कोई परेशानी है, तभी इम्तिहान के मौसम में आई है। भाभी भाभी होती है, तब भी और अब भी वो ज़रूर भिनभिनाती रही। उसके बच्चों के भी सालाना इम्तिहान जो थे। भाई बहन के बीच चुपचाप कुछ बातें हुई और वो भी बहन के साथ अपनी इकलौती भांजी के लिए लड़का ढूंढने में लग गए। कमला तो समझ ही नहीं पा रही थी कि उसके सपनों को किसकी नज़र लग गई। उसने अपने भगवान से और कमाल के अल्लाह दोनों से गुहार की कि काश उसके सपने मुकम्मल हो जाएं। लेकिन किस्मत तो कुछ और लिख कर लाई थी उसके लिए। अम्मा और मामा रोज़ पापा के ऑफिस में फ़ोन कर अपनी कोशिश की खबर करते रहते थे। कमला ने भी तकदीर के आगे घुटने टेक दिए थे और कोई चारा भी नहीं था। उन दिनों ना फ़ोन था और ना ही आज की तरह मोबाइल फ़ोन कि किसी तरह वो अपने आशिक को अपना पता भी बता पाती। एक दिन मामा की खोज रंग लाई। अपनी इकलौती भांजी के लिए आनन फानन में एक दामाद उन्हें मिल गया। कहाँ अभिज्ञान शाकुंतलम की शकुंतला की तरह कमला और उसकी दुगनी उम्र के गोपाल।
गोपाल अधेड़ उम्र के थे, जिनकी एक किराने की दुकान थी। गोपाल के लिए कमला तो अंधा क्या चाहे दो आंखें की तरह थी, सोना बोलने का कोई प्रश्न ही नहीं था। ना गोपाल ने पूछा कि इतनी सुंदर प्यारी लड़की की इतनी बेमेल शादी क्यों कराई जा रही है, ना ही मामा ने बताया। मामा मामी ने कन्यादान किया। वहाँ घर पर पापा को कमला का सामान खंगालने पर कमाल के कमला को उर्दू में लिखे पत्र, एक कुरान शरीफ और कुछ उर्दू की किताबें मिली। एक कट्टर हिंदू बाप ने एक ही झटके में बेटी को अपनी दुनिया से निकाल फेंका। कमला के विवाह तक में आने की ज़रूरत नहीं समझी। बेचारी कमला के तो आंसू भी सूख गए थे। बिना किसी शिकायत के चुपचाप गोपाल के साथ उसकी पत्नी बनकर चली गई। गोपाल की किराना दुकान ठीक ही चलती थी। कमला भी मशीन की तरह दिन भर घर के कामों में लगी रहती थी। गोपाल के सर पर छोटे भाई बहनों की जिम्मेदारियां थीं, इससे अब तक कुंवारे ही थे। कमला की फ़ोटो देख अपने आप को रोक नहीं पाए और सोचने की जहमत भी नहीं उठाई कि इतनी कमसिन कन्या का रिश्ता उनके लिए कैसे आया। गोपाल बड़े भले आदमी थे और उन्होंने कमला को भी बड़े जतन से एक महंगे आभूषण की तरह ही रखा। कमला ने पास के स्कूल में दाखिला ले लिया और बारहवीं पास कर ली। आगे पढ़ना चाहती तो थी, लेकिन गर्भ में छोटे गोपाल ने सेंध मार दी। उसके बाद तो वो घर बच्चों में ऐसी उलझी कि पुराना लगभग सब भूल ही गई। कमला और बेटे राघव की उम्र में बस 19 साल का ही फासला था। राघव से दो साल छोटी रिया थी। गोपाल कमला को बड़ी इज्जत और प्यार से रखते थे। काश बर्बादी ने जहाँ पहुँचाया था ज़िंदगी वहीं रुक जाती, लेकिन ऊपर वाले के तो खेल ही निराले हैं। जिनका इम्तिहान लेता है उनकी ही बार बार आजमाइश होती है। राघव छः साल का और रिया चार साल की थी तभी गोपाल को ब्लड कैंसर हुआ। बेचारी कमला, पैसा तो पैसा, उसने उपवास और कमाल के सिखाए रमज़ान के पूरे रोज़े रखे और रविवार को चर्च भी गई, पर गोपाल को बचा नहीं पाई। इलाज में दुकान और घर सब हाथ से निकल गए, सिवाय थोड़े से गहनों के। कमला के साथ सिर्फ राघव, रिया और पूरी ज़िंदगी थी। हार मानना तो सीखा नहीं था इससे। बिना कुछ सोचे, बिना मामा को बताए दोनों बच्चों को ले लखनऊ आ गई। बचपन में एक सहेली थी अमीना, जो लखनऊ में रहती थी। जहाँ कमला के पापा क्लर्क थे वहीं अमीना के अब्बा चपरासी थे। वो लोग भी उसी बिजली कॉलोनी में रहते थे। अमीना की शादी लखनऊ के सरकारी स्कूल के चपरासी से हुई थी। अमीना समीना यानी मौलाना साहब की बेटी की दोस्त थी, इससे कमला से भी उसकी दोस्ती हो गई थी। एक वही पुरानी मायके वाली पहचान थी जो कमला के संपर्क में थी। एक बार वो कमला के शहर अपने किसी रिश्तेदार के बेटे की शादी में आई थी और अचानक उसकी मुलाकात गोपाल की दुकान में अपनी बचपन की दोस्त कमला से हो गई। उसके बाद से दोनों दोस्त पत्र के माध्यम से संपर्क में थे। अमीना के पति के स्कूल का फ़ोन नंबर भी उसने कमला को दिया।
दोस्त इन नीड इज़ दोस्त इंडीड। जैसे ही कमला ने एक पीसीओ से अपनी दोस्त के पति के स्कूल के फ़ोन पर नंबर लगाया, किस्मत से उठाया भी जावेद यानी उसकी सहेली के पति ने। तुरंत जावेद ने कमला को सब कुछ समेट लखनऊ आने की सलाह दी। कमला ने राहत की सांस ली और बेटे राघव और रिया को साथ ले लखनऊ चली आई और एक नई ज़िंदगी की शुरुआत हुई। कमला ने हालातों के आगे कभी घुटने नहीं टेके, चाहे हवा कितनी भी उल्टी हो। उसने ज़िंदगी से एक सबक लिया था कि उसकी किस्मत में सिर्फ लड़ना लिखा है और अब तो मकसद भी था राघव और रिया का भविष्य। अमीना के दिल और उसके बगल की खोली को उसने अपना घर बना लिया। अमीना के बच्चे रहमत और रेहाना भी लगभग राघव और रिया के हम उम्र ही थे। जावेद की मदद से उसी स्कूल में कमला को आया बाई की नौकरी मिल गई। उसका काम सारे बच्चों को रेसेस में पानी पिलाना और सभी शिक्षक और शिक्षिकाओं को चाय पिलाना और उनके छोटे मोटे काम करना था। दोनों बच्चों को भी अच्छे स्कूल में दाखिला करवा दिया था। पहले साल की फ़ीस तो अपने गहने बेच कर ही दे दी थी। घर का खर्च किसी तरह तनख्वाह और शाम को एक कोठी में काम करके निकल जाता, लेकिन उसे स्कूल की फ़ीस और दूसरी ज़रूरतों की चिंता थी। यहाँ भी ऊपर वाले ने द्वार खोल दिए। ईद के दिन उसने अमीना को बच्चों के साथ बाहर जाते देखा। पूछने पर मालूम हुआ कि बच्चों को लेकर वो अमीर मुसलमानों के घर ज़कात लेने जाती है। कमला को मिर्जास, अर्शी, कमाल और मौलाना याद आए और साथ ही याद आया उनका सिखाया इस्लाम। अब अमीना ने कमला के बच्चों को भी साथ ले जाने की बात की तो कमला ने सहर्ष हाँ कर दी। चारों बच्चे बड़े खुश थे। वहाँ से वापस आने के बाद बहुत सारे उपहारों और पैसों के साथ उन्होंने अपनी माँ कमला को बताया कि उन्हें कितनी अच्छी अच्छी चीज़ें खाने को मिली और तो और उन्होंने अगली ईद में कमला से चलने की भी बात की। गरीबी इंसान से क्या क्या नहीं कराती है। कमला को इस्लाम की मालूमात अमीना से ज़्यादा थी। मौलाना साहब की चहेती शिष्या जो थी, उसने अमीना की सलाह मानकर हर ईद बकरीद में न केवल एक बुर्का पहन अमीना के साथ बड़े बड़े पैसे वाले मुसलमानों के यहाँ ज़कात लेने जाना शुरू किया, बल्कि सुबह सुबह दोनों बच्चों को ईद और बकरीद के दिन ईदगाह के सामने बैठ गुब्बारे बेचना भी शुरू किया। उसकी उर्दू सुन लोग अपने मन से उसे बख्शीश भी दे देते थे। बच्चे बच्चे थे, उनकी खुशियाँ सिर्फ पैसों और खाने में थीं और माँ की मजबूरी भी समझने लगे थे, इससे उन्होंने भी कोई ऐतराज़ नहीं किया। कमला से करीमन और बच्चों को अमान और आयशा बना ईद और बकरीद के दिन कुछ पैसे जुटा अपनी आर्थिक हालात थोड़ा ठीक कर लेती थी। इसमें अमीना और जावेद भी सच्चे मन से मदद करते थे। ऐसा करते करते उसका बेटा राघव बारहवीं में आ गया और इंजीनियर बनने के सपने भी देखता था और कमला को पूरा विश्वास भी था कि वो बन भी जाएगा।
बच्चों को बड़े होने के बाद ईदगाह आने में शर्म भी आती थी, इससे वो अकेले ही आती थी। केवल साल में दो दिनों की ही तो बात थी। किस्मत के रंग ही निराले होते हैं और दिल तो दिल होता है, पहली मोहब्बत कभी भुलाई नहीं भूलती। उसे अकेलेपन में अपने बच्चों के बाप से ज़्यादा कमाल की याद आती थी और ख़ासकर करीमन बनने के बाद। करीमन यानी मिसेस कमाल बनना तो उसका सपना था। अमीना कभी कभी पहले अपने मायके जाती थी, उसी ने कमला को बताया कि मौलाना साहब का बेटा पढ़ लिख कर इंजीनियर बन गया है और लखनऊ उसकी ससुराल है। कमला के दिल में हुक सी उठी, पर उसने बिल्कुल भी जाहिर नहीं किया क्योंकि उसकी चाहत का किसी को भी पता नहीं था। वाह रे ऊपर वाले। एक बार फिर उसकी मर्जी कमला से करीमन बनी तो कमला को ईदगाह के बाहर बैठी गुब्बारे बेच रही थी और ज़ोर ज़ोर से गुहार भी लगा रही थी। अल्लाह के नाम पर मेरी झोली में कुछ डाल दीजिए, आपके बाल बच्चों का भला होगा साहब। जो भी गुब्बारा खरीदता उसका लाख लाख शुक्रिया अदा करती। तभी एक जाना पहचाना सा बच्चा उसके पास आया। हू बहू वही चेहरा, उसके बचपन का प्यार कमाल सा, वही आवाज़। आंटी, ये बड़ा वाला गुब्बारा कितने का है? उसे देख कमला के रोंगटे से खड़े हो गए। उसकी आवाज़ अटक गई। किसी तरह उसने वो गुब्बारा उस प्यारे से बच्चे के हाथ में दे कांपती आवाज़ में कहा, तुम्हारे लिए फ्री, कोई पैसा नहीं। बच्चा मुश्किल से आठ साल का होगा। गुब्बारा हाथ मेरे खुशी के मारे कूदने लगा। अब्बू, गुब्बारा देखो, फ्री फ्री में। बच्चे के बाप को देखकर वो सन्न रह गई। उसके रग रग में समाया हुआ कमाल किसी और खातून के बच्चे का बाप बना सामने खड़ा था। उसे देख कमला ने किसी तरह अपने को काबू में रख मुंह को हिजाब से ढका और नीचे देखने लगी। कमाल ने उसे देखा और कहा, कमला, तुम कमला हो ना? मेरी आंखें धोखा नहीं खा सकती। यहाँ इस तरह बुरके में? कमला अपनी नज़रें झुकाई रही। सारे गुब्बारे वहीं छोड़ तुरंत खड़ी हो वहाँ से दौड़ पड़ी। कमाल भी अपने बच्चे का हाथ पकड़ कमला का पीछा करने लगा, लेकिन बच्चे को कमला द्वारा सड़क पर छोड़े गुब्बारे दिख रहे थे। बच्चे ने कमाल से अपना हाथ छुड़ा, गुब्बारे की तरफ दौड़ लगाई और चिल्लाया, अब्बू, इतने सारे गुब्बारे, सब फ्री में। कमाल मजबूर बच्चे को छोड़ कैसे पुरानी मोहब्बत के पीछे दौड़े। इधर कमला दौड़कर पास खड़े ऑटो में बैठ गई। ऑटो वाले ने पूछा, बीबी कहाँ जाना है? कमला तो ऊपर से नीचे तक इस जाड़े के ईद में भी पसीने से भीगी हुई थी। किसी तरह बुदबुदाते हुए कहा, कहीं दूर चलो। ऑटो वाला भी हैरान, कैसी भिखारिन है, ऑटो में बैठ गई और जानती भी नहीं कि कहाँ जाना है। वो जोर से चिल्लाया, चलो उतरो, मेरी बोहनी न खोटी करो, चले आए हैं ऑटो में बैठने। कमला बेचारी दूसरी तरफ से उतरी। उसने चेहरे को पूरी तरह से बुरके से ढक लिया और हताश घर की तरफ चल पड़ी। तभी उसने देखा, फिर वही बरसों पुरानी आवाज़ सुनाई दी, ऑटो, ए ऑटो रुको, गोमती नगर चलोगे?
ऑटो वाले ने खुशी से अपना मीटर ऑन करते हुए कहा, चलिए साहब, और फिर ऑटो फुर। कमला बेचारी सोचती रही, गोमती नगर तो बड़े लोगों की बस्ती है और वो कहाँ चार बाग की झोपड़ी में रहने वाली भिखारन। घर आ पूरे दिन बिस्तर पर औंधी पड़ी रही चुपचाप। बच्चे भी नहीं समझ पाए कि माँ को हुआ क्या है। राघव थोड़ा बड़ा था, उसे लगा कि माँ मजबूरी में करीमन बन वहाँ जाती है और किसी के द्वारा पहचान लिए जाने पर शायद शर्मसार हो रही है। पिछले कई सालों से कमला अपनी फटी चादर के पायबंद करीमन बन ईद और बकरीद में सीती रही, लेकिन कभी शर्मिंदा नहीं हुई। वही कमला आज बुत बनी पड़ी थी। जावेद और अमीना ने भी उसे ईद की सेवैयाँ खाने के लिए आवाज़ दी, लेकिन वो बिस्तर पर औंधी पड़ी रही। वाह रे वाह रे ईश्वर, हर प्रार्थना में मांगा कि एक बार तो कमाल की सूरत दिखा दे, और जब आज दीदारे यार हुआ तो कमला ने अपना ही मुंह छिपा लिया। अभी आप सुन रहे थे डॉक्टर संगीता झा जी की लिखी हुई कहानी एक थी कमला। ज़िंदगी एक ही जीवन में क्या क्या रंग दिखाती है, इस कहानी से यही समझ में आता है। कल मिलेंगे फिर किसी नई कहानी के साथ। आप खुश रहें, यूं ही मुस्कुराते रहें। धन्यवाद।